Praise the Lord. आज आपको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ एक और सुबह दिखाने के लिए। हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें और उसकी महिमा करें, उसकी तारीफ करें, क्योंकि हमारा प्रभु इस योग्य है। एक नया संदेश लेकर मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपके सम्मुख उपस्थित हूँ और आज का संदेश पवित्र आत्मा के विषय में है। पवित्र आत्मा की आवाज़ को सुनना कि वो हमसे कहता क्या है। बाइबल हमें ये बात बताती है कि पवित्र आत्मा हमसे बात करता है, बताता है, समझाता है, सिखाता है। क्योंकि यीशु मसीह ने भी कहा कि मैं तुम्हें एक सहायक दूंगा जो तुम्हें सारी बातें स्मरण कराएगा, याद दिलाएगा और सिखाएगा। तो पवित्र आत्मा कैसे बात करता है, क्या बात करता है, आज उस विषय पर हम देखेंगे। एक टॉपिक मैं ले रहा हूं, उसमें से बहुत सारी बातें हैं बाइबल में, लेकिन एक ही एक ही बात पर आज हम बातचीत करेंगे कि पवित्र आत्मा हमें क्या करने की आज्ञा देता है। तो बने रहिएगा मेरे साथ, बहुत अच्छा वचन है, पूरा संदेश सुनिए और इसे शेयर भी जरूर कीजिएगा। True Pearls में आज का सवाल है कि परमेश्वर ने इब्राहिम की किस बात को धर्म गिना? ऐसा क्या किया था इब्राहिम ने कि परमेश्वर ने उसे धर्मी मान लिया? Praise the Lord. अगर जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। यदि आप हमारे बाइबल स्कूल से बाइबल कोर्स करना चाहते हैं, एक साल का कॉरेस्पॉन्डेंस का कोर्स है, बी बी एस कोर्स है, बेसिक बाइबल स्टडी। अगर आप चाहते हैं कि आपका बेस मजबूत हो परमेश्वर के वचन में, तो ये कोर्स आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। बारह महीने का कोर्स है, बीस सब्जेक्ट हैं इसमें। अगर आप चाहते हैं तो इस नंबर पर मुझे व्हाट्सएप कीजिए, कॉल मत कीजिएगा, सिर्फ व्हाट्सएप कीजिए, आपको पूरी डिटेल मिलेगी और आगे की जानकारी आपको बताई जाएगी। Praise the Lord. एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के वचन को शुरू करेंगे। प्रभु जी, मैं धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए और विनती करता हूँ प्रभु आज के वचन को भी शेयर करने में मेरी मदद सहायता कर। अपने बच्चों के हृदय को खोल प्रभु जी, बुद्धि को खोल, समझ को खोल प्रभु, ताकि पवित्र आत्मा की आवाज़ को सुने और प्रभु जी वैसा ही अपने जीवन को व्यतीत करें। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ। हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानियां, दुख, तकलीफें, लड़ाई झगड़े, तफरके, मनमुटाव, बांझपन, नशा, कर्जा, बेरोजगारी, बीमारियां, भूत प्रेत, जादू टोने, तंत्र मंत्र, बीमारी, भटकती आत्मा, श्राप बंधन, पाप, हर एक के घर से, दिल दिमाग से प्रभु जी दूर कर दे प्रभु, परिवार से दूर कर दे प्रभु, ताकि तेरे बच्चे खुशहाल रहें, आनंदित रहें, तेरी महिमा करें, तेरे नाम को ऊंचा उठाएं और गवाही दें कि यीशु मसीह ने हमारे जीवन में बड़ा काम किया है। यीशु के नाम से मांगता हूं, आमीन।
Praise the Lord. तो आइए आज के संदेश को शुरू करेंगे। संदेश है कि पवित्र आत्मा की सुने, क्या कहता है पवित्र आत्मा। आइए शुरू करते हैं आज के वचन को। देखेंगे हम इब्रानियों की पत्री और उसका तीन अध्याय और उसका सात पद। देखिए यहां पर क्या लिखा है। लिखा है कि जैसा पवित्र आत्मा कहता है कि यदि आज तुम उसका शब्द सुनो तो अपने मन को कठोर ना करो, जैसा कि क्रोध दिलाने के समय और परीक्षा के दिन जंगल में किया था। इजरायलियों के विषय में यहाँ पर कहा गया है। पवित्र आत्मा का शब्द, पवित्र आत्मा की आवाज, पवित्र आत्मा की बात, वाणी, शब्द हमें आज एक बात सिखाने की ओर अग्रसित करते हैं और वो बात है अपने मन को कठोर ना करें। परमेश्वर हमें जो आज्ञाएं देता है, जो बात हमें बताता है कि हमें ऐसा करना है, ऐसा नहीं करना है, वहां पर हम कठोर अगर हो जाते हैं तो परमेश्वर हमसे नाराज हो जाता है। क्रोधित तो होता ही है, लेकिन वो नाराज भी हो जाता है। तो मतलब क्या है कहने का, यहाँ पर पवित्र आत्मा हमसे कहता है कि आज यदि तुम उसका शब्द सुनो। परमेश्वर अपने शब्दों से हमसे बातचीत करता है, बाइबल से बातचीत करता है, बताता है कि हमें करना क्या है और क्या नहीं करना है। लिखा तो अपने मन को ऐसा कठोर ना करो जैसा कि क्रोध दिलाने के समय परीक्षा के दिन जंगल में किया था इजरायलियों ने। हम कठोर कैसे हो जाते हैं मैं आपको बताना चाहता हूं। मान लीजिए कि कोई चीज आपको किसी ने गिफ्ट दी है, आपके पास कोई बहुत प्यारी चीज है, कोई ऐसी चीज है जिस जो आपको बहुत प्रिय है, आप उसके बिना रह नहीं सकते। मान लीजिए आपका फोन हो गया या कोई पेन हो गया या कोई भी चीज हो गई, आप उसको बहुत प्यार करते हैं और एक व्यक्ति और है जिसे आप बहुत प्यार करते हैं, वो कोई भी हो सकता है, और उसी व्यक्ति ने वो चीज आपसे मांग ली कि अपना फोन मुझे दे दो। वहां पर आप कठोर हो जाएंगे। अपने प्रिय को जिससे आप प्रेम करते हैं वो चीज नहीं देंगे, क्योंकि आप उस वस्तु से प्रेम करते हैं जो आपके पास है। आप कठोर हो जाएंगे और नहीं देंगे। ऐसे ही हम परमेश्वर के मामले में भी कठोर हो जाते हैं जब परमेश्वर हमसे हमारा समय मांगता है। समय हमारा है, हम जैसे मर्जी यूज करें, हम परमेश्वर को क्यों दें। जब परमेश्वर हमारा हृदय हमसे मांगता है, हृदय मेरा है, मैं क्यों दूं परमेश्वर को। एक बहुत पुराना गाना है, हम गाते हैं, दिल मेरा ले ले प्यारे यीशु, तूने इसे बनाया है। गाते जरूर हैं लेकिन दिल को देते नहीं हैं। तो परमेश्वर के शब्द को जब हम सुनेंगे और वैसा ही करेंगे तो परमेश्वर हमें बहुत कुछ देगा। एक बार पतरस ने प्रभु यीशु मसीह से कहा कि हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे हो लिए तो हमें क्या मिलेगा। यीशु मसीह ने कहा तुम तो बारह गोत्रों का न्याय करोगे, बारह सिंहासन पर बैठकर बारह गोत्रों का न्याय करेंगे। आइए देखते कहाँ लिखा है ये, मत्ती रचित सुसमाचार उन्नीस अध्याय सत्ताईस पद।
लिखा है, इस पर पतरस ने उससे कहा कि देख, हम तो सब कुछ छोड़कर तेरे पीछे हो लिए हैं, तो हमें क्या मिलेगा? यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि नई उत्पत्ति से जब मनुष्य का पुत्र अपनी महिमा के सिंहासन पर बैठेगा तो तुम भी जो मेरे पीछे हो लियो बारह सिंहासनों पर बैठकर इज़राइल के बारह गोत्रों का न्याय करोगे। ये तो पतरस से और चेलों से बात हो गई। और उनतीस पद में देखिए, बहुत बड़ी बात मेरे और आपके लिए लिखी है। लिखा है, और जिस किसी ने घरों को, भाइयों को, बहनों को, पिता को, माता को, बच्चों को और खेतों को मेरे लिए छोड़ दिया है, उसको सौ गुना मिलेगा और वह अनंत जीवन का अधिकारी होगा। सौ गुना मिलेगा। क्या छोड़ सकते हैं हम परमेश्वर के लिए? हम तो अपनी प्रिय चीज को पाने के लिए कठोर हो जाते हैं, हम तो देते नहीं है, हम तो समय नहीं देते परमेश्वर को, समय ही नहीं देते। हम अपने जीवन का कुछ हिस्सा परमेश्वर को नहीं देते। हम पैसे देने में भी कोताही बरतते हैं, बहुत सारी अटकलें लगाते हैं, कंट्रोवाइज हो जाती है, बहस करने लगते हैं कि बाइबल में तो लिखा नहीं है। तो मतलब यह है कि हम क्यों कठोर हो जाते हैं? क्योंकि हम जिस चीज से प्यार करते हैं वो परमेश्वर हमसे मांग लेता है। एक धनवान व्यक्ति था, यीशु मसीह के पास आया। उसने यीशु मसीह से कहा कि हे गुरु, हे उत्तम गुरु, मैं अनंत जीवन पाने के लिए मैं क्या करूं? यीशु मसीह ने कहा कि तू आज्ञाओं को माना कर। उसने कहा मैं तो लड़कपन से मानता आ रहा, चोरी न करना, हत्या न करना, व्यभिचार न करना, सारी बातें उसने बताई। यीशु मसीह को बहुत प्यार आया उसके ऊपर। यीशु मसीह ने मुस्कुराकर उसको देखा, प्यार से देखा और उससे कहा कि देख, तेरे पास एक चीज की घटी है, जो धन तेरे पास है उसे बेचकर मेरे पीछे हो ले। और लिखा है कि वो व्यक्ति वहां से उदास होकर चला गया, उदास होकर चला गया। आइए देखेंगे उस वचन को। मरकुस रचित सुसमाचार दस अध्याय सत्रह पद से देखिए क्या लिखा है। और जब वह निकलकर मार्ग में जाता था तो एक मनुष्य उसके पास दौड़ता हुआ आया और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछा, हे उत्तम गुरु, अनंत जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूं? यीशु ने उससे कहा, तू मुझे उत्तम क्यों कहता है? कोई उत्तम नहीं, केवल एक ही, अर्थात परमेश्वर। फिर लिखा है उन्नीस आयत में, तू आज्ञाओं को तो जानता है, हत्या ना करना, चोरी ना करना, व्यभिचार ना करना, झूठी गवाही ना देना, छल ना करना, अपने पिता और अपनी माता का आदर करना। उसने उससे कहा, हे गुरु, इन सबको तो मैं लड़कपन से मानता हूं, आज्ञाओं को मानता आया वो तो। यीशु ने उस पर दृष्टि करके उससे प्रेम किया। बड़े मुस्कुरा के देखा होगा प्रभु यीशु मसीह ने उससे। प्रेम करने का मतलब यही है कि मुस्कुरा कर उसको देखा और उससे कहा, तुझ में एक बात की घटी है, जा जो कुछ तेरा उसे बेचकर कंगालों को दे और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा और आकर मेरे पीछे हो ले। यीशु मसीह ने अपनी बात रख दी उसके सामने, जबकि वो अनंत जीवन पाने के लिए यीशु मसीह के पास आया था। वो धनवान था, बहुत पैसे वाला था। इस बात से क्या हुआ, बाईस पद में लिखा है, इस बात से उसके चेहरे पर उदासी छा गई और वह शोक करता हुआ चला गया, क्योंकि वो बहुत धनी था। वही तो मांगा था, वही तो कहा था प्रभु ने कि इसको बेचकर तू मेरे पीछे हो ले, सब कुछ छोड़कर मेरे पीछे हो ले। वहां पर यह व्यक्ति कठोर हो गया। दोस्तों, ये कठोरता हमारे लिए खतरनाक हो सकती है। हम परमेश्वर से दूर हो सकते हैं। इस कठोरता को हमें छोड़ना पड़ेगा। हमें इस बात पर ध्यान देना होगा कि पवित्र आत्मा जो हमसे कहता है कि आज यदि तुम उसका शब्द सुनो तो अपने मन को कठोर ना करो। तो यशायाह नबी में जब हम पढ़ते हैं पैंसठ अध्याय और उसके दूसरे पद में, तो देखिए वहां पर क्या लिखा है। यह लिखा है कि एक मैं एक हटीली जाति के लोगों की ओर दिन भर हाथ फैलाए रहा, जो अपनी युक्तियों के अनुसार बुरे मार्ग पर चलते हैं। हटीले, यीशु मसीह ऐसे खड़े हैं, हाथ फैलाकर कहते हैं, हे सब परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। लेकिन हम अपने रास्ते पर चल दिए, चौड़ा रास्ता हमने चुना, हम उस पर चल दिए, अपनी इच्छाओं पे, अभिलाषाओं पे, अपनी लालसाओं को पूरा करने में हम लगे रहे, शारीरिक हो गए हम लोग और प्रभु से दूर हो गए। यीशु मसीह आज भी ऐसे बाहों को फैलाकर खड़े हैं और वो कहते हैं, सब परिश्रम करने वालों और बोझ से दबे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। दोस्तों, हमें अपनी कठोरता को तोड़ना पड़ेगा। बहुत जरूरी है कि हम इस कठोरता को अपने जीवन से दूर करें। कैसे दूर करेंगे? कैसे दूर करेंगे? फिलिप्पियों चार तेरह में संत पौलुस ने बहुत अच्छी बात कही है, जो मेरे और आपके लिए और हर एक उस व्यक्ति के लिए जो अपने आप को कठोर कर लेता है बहुत सटीक है। और लिखा है वहां पर कि जो मुझे सामर्थ्य देता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूं। यानी कि मैं अपनी कठोरता को भी दूर कर सकता हूं उसकी सामर्थ्य पाकर। सामर्थ्य देने वाला कौन है? पवित्र आत्मा। बात करने वाला कौन है? पवित्र आत्मा। तो हम देखते हैं कि कठोरता हमें परमेश्वर से दूर कर देती है, बहुत सी आशीषों से वंचित कर देती है। हम दुख में, परेशानी में, चिंताओं में आ जाते हैं, कर्जे में डूब जाते हैं, हमारे घर में तनाव होता है, लड़ाई झगड़े होते हैं, और इस कठोरता की वजह से हम संसारिक गिने जाते हैं, माने जाते हैं, और आत्मिक रीति से हम डेड हो जाते हैं, मर जाते हैं। तो इस कठोरता को जरूर दूर करें, क्योंकि कठोरता का जो विपरीत शब्द है वो है नम्रता, और नम्रता जो है वो आत्मा का एक फल है। जब हम पढ़ते हैं गलातियों छह पांच अध्याय के बाईस तेईस पद में, तो वहां पर आत्मा के फल बताए गए हैं नौ, वहां पर एक नाम आता है नम्रता। तो नम्रता जो है कठोरता का विपरीत है, तो हमें कठोरता को छोड़कर नम्र बनना पड़ेगा। और जब हम नम्र बनेंगे तब देखिए क्या होता है हमारे जीवन में। हम देखेंगे मत्ती पांच अध्याय और उसके पांच पद में प्रभु यीशु मसीह ने क्या कहा है। यीशु मसीह कहते हैं कि धन्य वे जो नम्र हैं, क्योंकि वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे। धन्य वे जो नम्र हैं, क्योंकि वो पृथ्वी के अधिकारी होंगे। कौन सी पृथ्वी? जो नई पृथ्वी और नया आकाश परमेश्वर हमें देने वाला है, दूसरा पतरस तीन अध्याय के अनुसार।
तो नम्रता हमारे जीवन का एक हिस्सा है, वो एक आत्मिक फल है। अगर वो हमारे अंदर नहीं है तो हम आत्मिक नहीं हैं, हम आत्मिक नहीं, हम कठोर हैं तो हम आत्मिक नहीं हैं। अगर नम्रता हमारे अंदर है तो हम आत्मिक जन हैं और हम आत्मा से भरे हुए मनुष्य हैं। भजन संहिता सैंतीस अध्याय और उसके ग्यारह पद में भी यही बात लिखी है। अगर हम देखें तो भजन संहिता सैंतीस वर्स ग्यारह, यहाँ पर लिखा है, परंतु नम्र लोग पृथ्वी के अधिकारी होंगे और बड़ी शांति के कारण आनंद मनाएंगे। नम्र लोग पृथ्वी के अधिकारी होंगे। लेकिन एक पद और है भजन संहिता में, वो अगर पढ़ेंगे तो हमारे दिमाग में एक बहुत अच्छी बात बैठ जाएगी कि अब हमें अपनी कठोरता को दूर करके नम्र बन जाना चाहिए। भजन संहिता एक सौ सैंतालीस अध्याय और उसका छह पद लिखा है, यहोवा नम्र लोगों को संभालता है और दुष्टों को भूमि पर गिरा देता है। परमेश्वर क्या करता है? नम्र लोगों को संभाल लेता है। तो हमें क्या करना है? अपनी कठोरता को दूर करके नम्र बन के, दीन बन के, छोटा बन के प्रभु के पास आ जाना है, उनसे क्षमा मांगनी है, हाथ उठाकर प्रार्थना करनी है, प्रभु मैं तुझसे विनती करता हूँ, विनती करती हूँ प्रभु मेरी कठोरता को दूर कर, मैं नम्र और दीन बन के तेरे सम्मुख रहना चाहता हूँ, तेरा सम्मुख रहना चाहती हूँ प्रभु, मुझे ऐसा बना प्रभु कि मैं आत्मिक फलों से लदा रहूं, लदी रहूं प्रभु। मेरे जीवन को मोड़ दे मेरे प्रभु जी, एक नया जीवन दे ताकि मेरी कठोरता खत्म हो जाए, मैं नम्र और दीन बन के प्रभु तेरे सम्मुख रह सकूं, तेरी महिमा करूं, तेरे नाम को ऊंचा उठाऊं प्रभु, और मेरे जीवन से सारी समस्याएं दूर हो जाए। धन्यवाद यीशु प्रार्थना के सुने जाने के लिए, आमीन। ये छोटी सी प्रार्थना कीजिए, सच में प्रभु कठोरता को दूर कर देगा और आपके अंदर नम्र हृदय डाल देगा, मांस का हृदय डाल देगा और क्या कर देगा, पत्थर के हृदय को निकालकर दूर कर देगा। उसका वायदा है। देखेंगे यहेजकेल नबी की पुस्तक छत्तीस अध्याय पच्चीस और छब्बीस पद, यहां पर लिखा है, मैं तुम पर शुद्ध जल छिड़कूंगा और तुम शुद्ध हो जाओगे और मैं तुमको तुम्हारी सारी अशुद्धता और मूर्तों से शुद्ध करूंगा। मैं तुमको नया मन दूंगा और तुम्हारे भीतर नई आत्मा उत्पन्न करूंगा और तुम्हारी देह में से पत्थर का हृदय निकालकर तुमको मांस का हृदय दूंगा। कब? जब हम पश्चाताप करेंगे, क्षमा मांगकर प्रभु के पास आ जाएंगे और अपनी कठोरता को खुद दूर करेंगे, तब परमेश्वर क्या करेगा, हमारे कठोर हृदय को, पत्थर के हृदय को निकालकर मांस का हृदय हमें दे देगा। तब हम पोलाइट हो जाएंगे, हम्बल हो जाएंगे, एक आत्मिक जीवन हमारा होगा और प्रभु हमारे साथ रहेगा, हमारी सारी जरूरतों को पूरा करेगा, बीमारियों को दूर करेगा, दुख बीमारी चिंता परेशानियों से मुक्ति देकर हमें प्रभु निश्चिंत रहने का एक अधिकार दे देगा। Praise the Lord. तो अपनी कठोरता को दूर करें, नम्र बन जाएं, वचन के अनुसार प्रभु की से प्रार्थना करें कि प्रभु तू मुझे नया बना दे। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आज आपने कुछ नया सीखा है तो कमेंट्स में लिखिएगा और इस वचन को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें।
Praise the Lord. True Pearls में आज का सवाल है कि परमेश्वर ने इब्राहिम की कौन सी बात को धर्म गिना? जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा। ये मेरा नंबर है, अगर आप बाइबल कोर्स करना चाहते हैं, एक साल का कोर्स है, बारह महीने का कॉरेस्पॉन्डेंस कोर्स है, घर बैठे आपको पढ़ाई करनी है। हम आपको बुक्स भेजेंगे और बीस टॉपिक है इसमें ऐसे जो आपके बेस को मजबूत करेंगे, इसीलिए इस कोर्स का नाम है B B S, basic Bible study. अगर आप करना चाहते हैं तो इस नंबर पर व्हाट्सएप कीजिएगा, कॉल मत कीजिएगा, व्हाट्सएप कीजिए और लिखिए कि मुझे बी बी एस कोर्स करना है, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। Praise the Lord. यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन और नई जानकारी आपको मिलती रहे। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में आकर मुझसे जरूर बातचीत कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और कठोर नहीं, नम्र बन के प्रभु से लिपटे रहिए। Praise the Lord.